Hello and welcome to my YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Current Affairs का। हम लोग 30 नवंबर 2022 का जो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, बीएसई के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका ऑप्शन है, option A Ashish Kumar Chauhan, option B Sundar Raman Ramamurthy, option C doctor P Vaghela, option D Shri S Varadarajan. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सुंदर रमन राममूर्ति जो है वह बीएसई के नए एमडी और सीईओ नियुक्त हुए हैं। दूसरा क्वेश्चन है, संस्कृत में बनी पहली विज्ञान वृत्तचित्र कौन सी है? इसे तिरपनवे I F F I में प्रदर्शित किया गया है। इसका ऑप्शन है ए यानम, बी ऑप्शन है चंद्रम, सी ऑप्शन है यारम, डी ऑप्शन है आगंतुक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यानम जो है, यानम वह संस्कृत में बनी पहली विज्ञान वृत्त चित्र है, यानी पहली विज्ञान डॉक्यूमेंट्री है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। और यह जो है यानम, यह बेस्ड है जो भारत का मिशन था एमओए मिशन, मतलब मार्स ऑर्बिटर मिशन पर बेस्ड था, तो इसी पर बेस्ड यह डॉक्यूमेंट्री है। तीसरा क्वेश्चन है, किस निजी कंपनी ने भारत का पहला निजी लॉन्च पैड और मिशन नियंत्रण केंद्र स्थापित किया है? इसका ऑप्शन है ए है स्काई रूट, ऑप्शन बी है इसरो, ऑप्शन सी है पृथ्वी कॉस्मोस, ऑप्शन डी है अग्निकुल कॉस्मोस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अग्निकुल कॉस्मोस जो है वह भारत का पहला निजी लॉन्च पैड यह स्थापित किया है और मिशन नियंत्रण केंद्र स्थापित किया है। और इसका जो स्थापना किया गया वह श्रीहरिकोटा में किया गया है, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। चौथा क्वेश्चन है, सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार 2022 में किस वास्तु संग्रहालय को उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका ऑप्शन है A Chhatrapati Sambhaji Maharaj, B Chhatrapati Shivaji Maharaj, C Chhatrapati Rajaram, D Chhatrapati Shahuji Maharaj. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय जो है उसको यूनेस्को के द्वारा उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और यूनेस्को का जो फुल फॉर्म है वह है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने जोरास्ट्रियन कोऑपरेटिव बैंक पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? इसका ऑप्शन है, ए है 1.25 करोड़ रुपए, बी है 2 करोड़ रुपए, सी है ढाई करोड़ रुपए, डी है 1 करोड़ रुपए। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, जो भारतीय रिजर्व बैंक है वह जोरास्ट्रियन कोऑपरेटिव बैंक पर 1.25 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। छठा क्वेश्चन है, बाघ प्रिंट हस्तशिल्प की विरासत के संरक्षण के लिए वर्ष 2017 है यहाँ। वर्ष 2017 के शिल्प गुरु पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन इसका है, ए है मोहम्मद यूसुफ अंसारी, बी है मोहम्मद यूसुफ रजा, सी है मोहम्मद यूसुफ खत्री, डी है फैसल हुसैन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Mohammad Yusuf Khatri जो है उनको 2017 का शिल्प गुरु पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सातवां नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर घर गंगा जल परियोजना शुरू की है? इसका ऑप्शन है, ए है उत्तर प्रदेश सरकार, बी है उत्तराखंड, सी है पश्चिम बंगाल, डी है बिहार। तो सही उत्तर हो जाएगा option number D Bihar. Bihar के जो मुख्यमंत्री हैं श्री नीतीश कुमार, वह राजगीर में हर घर गंगा जल परियोजना का शुभारंभ किया है। अगला है आठवां नंबर क्वेश्चन, हाल ही में चार दशकों में पहली बार हवाई में विस्फोट हुआ, दुनिया का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है जिसमें हाल ही में चार दशकों में पहली बार हवाई में विस्फोट हुआ? ऑप्शन ए है मोना लोआ, ऑप्शन बी है किलाउआ, ऑप्शन सी है लोई ही, ऑप्शन डी है हुआलाई। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए सही है। मोना लोआ जो है वह दुनिया का सबसे बड़ा या सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि हवाई द्वीप में स्थित है और उन्नीस सौ चौरासी के बाद इसमें पहला विस्फोट हुआ है। नौवां क्वेश्चन है, हरिमऊ शक्ति दो हज़ार बाईस किन देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है? इसका ऑप्शन है ए भारत और इंडोनेशिया, बी है भारत और जापान, सी है भारत और मलेशिया, डी है भारत और रूस। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत और मलेशिया के बीच जो सैन्य अभ्यास है इसका नाम है हरिमऊ शक्ति। दसवां क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम अमलन शुरू किया है? इसका ऑप्शन है A Bihar, B Uttar Pradesh, C Haryana, डी ओडिशा। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी ओडिशा। जो सरकार है, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, उन्होंने हाल ही में एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम शुरू किया है जिसका नाम है अमलन। और अमलन का जो फुल फॉर्म है एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान। एनीमिया जो रोग है वह मुख्य तौर पर जो खून की कमी से होता है और यह मुख्य तौर पर जो महिलाएं होती है उनमें यह ज्यादा देखा गया है और जो बूढ़े लोग होते हैं उसमें भी एनीमिया होता है। अगला है ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन, वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का सातवां संस्करण कहाँ होगा? इसका ऑप्शन है ए कोलकाता, ऑप्शन बी है बंगलोर, ऑप्शन सी है हैदराबाद, ऑप्शन डी है नई दिल्ली। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी नई दिल्ली। यानी वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का सातवां संस्करण जो है वह नई दिल्ली में आयोजित होगा। अगला है बारहवां क्वेश्चन, के वी आई सी के अध्यक्ष कौन है? इसका ऑप्शन है A Manoj Kumar, option B है रमेश कुमार, ऑप्शन सी है सुरेश कुमार, ऑप्शन डी है दीपक कुमार। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मनोज कुमार इसका सही उत्तर हो जाएगा। और मनोज कुमार जो है उन्होंने हनी मधुमक्खियों परियोजना, उसका हनी का रिहैब का उपयोग करके महत्वाकांक्षी मानव हमलों को कम करने का यह एक परियोजना का उद्घाटन किए हैं। अगला है तेरह नंबर क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने नई चेतना लिंग अभियान शुरू किया है? इसका ऑप्शन है एमएसएमई मंत्रालय, बी है शहरी विकास मंत्रालय, सी है ग्रामीण विकास मंत्रालय, ऑप्शन डी है स्वास्थ्य मंत्रालय। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रामीण विकास मंत्रालय है वह नई चेतना लिंग अभियान को यह शुरू किया है। और यह जो शुरू किया गया है वह 25 नवंबर 2022 को महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर जो है नई चेतना अभियान को शुरू किया गया था। अगला है 14 नंबर क्वेश्चन, जर्मनी में Thuringia state Christian Democratic Union party presidium में किसे नियुक्त किया गया है? इसका ऑप्शन है ए गुरदीप सिंह रंधावा, बी है लखवीर सिंह रंधावा, ऑप्शन सी है गुरुचरण सिंह, ऑप्शन डी है बलजीत रंधावा। सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए गुरदीप सिंह रंधावा जो है उनको जर्मनी में Thuringia state Christian Democratic Union party presidium में इन्हें नियुक्त किया गया है। तो यह जो है करंट अफेयर्स न्यूज है 30 नवंबर 2022 का। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करें।